Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. Start कर रहे हैं, आज का टॉपिक है हमारा pratyavarti dhara सुपरफास्ट रिवीजन physics का class 12 का। ओके, सो यहाँ पे हमारे पास सिलेबस है, आप लोग देख लीजिए। डिलीटेड सिलेबस में इसमें क्या है इस वर्ष के लिए, उसको भी हटा दीजिए और जो इम्पोर्टेंट सिलेबस आपके सामने है वो हम पढ़ेंगे। तो चैप्टर का नाम alternating current इंग्लिश में है, तो चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि pratyavarti dhara क्या होती है। देखिए, दो चीज़ें होती हैं, एक होती है डायरेक्ट और एक होती है अल्टरनेटिंग। मतलब हम किसके बारे में पढ़ रहे हैं, हम इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी के बारे में पढ़ रहे हैं कि जो विद्युतीय शक्तियां होती हैं, जो विद्युतीय राशियां होती हैं, वो दो रूप में उपलब्ध होती हैं। एक डायरेक्ट, डायरेक्ट को हिंदी में बोलते हैं दिष्ट, ओके, और एक अल्टरनेटिंग, अल्टरनेटिंग को हिंदी में बोलते हैं प्रत्यावर्ती। अब अगर धारा का नाम इनके साथ जोड़ दिया जाए तो ये धारा कैसी बन जाएगी, ये बन जाएगी दिष्ट धारा। ओके, कैसी धारा बन जाएगी, दिष्ट धारा। और अगर इसमें वोल्टेज का नाम जोड़ दिया जाए तो ये बन जाएगा दिष्ट वोल्टेज, दिष्ट वोल्टेज। हिंदी में इनके नाम डिफिकल्ट हैं, जबकि इंग्लिश में नाम इनके बहुत सिंपल है। इसका नाम है डीसी करंट या डायरेक्ट करंट, इसे बोलते हैं डायरेक्ट करंट। ओके, मतलब इसका पूरा नाम हुआ डीसी। क्या नाम हुआ, डीसी। फिर भी इसके बाद भी लोग आम बोलचाल की भाषा में इसका पूरा नाम डीसी करंट बोलते हैं, जबकि करंट तो ऑलरेडी एक बार आ चुका है, तो दो बार करंट लगाने की जरूरत नहीं है। डीसी मतलब डायरेक्ट करंट ही होता है इटसेल्फ। ओके, एंड देन इसके बाद यदि बात की जाए डिस्ट वोल्टेज की, तो इसे बोलते हैं हम direct voltage, direct voltage. But आम वोल्टेज की आम, आम लोगों की भाषा में इसे डीसी वोल्टेज बोलते हैं, ठीक है ना। तो, तो जो चलता आ रहा है वो तो हम भी बोलेंगे डीसी वोल्टेज। अब प्रत्यावर्ती की बात करते हैं, तो प्रत्यावर्ती को बोला क्या जाता है, इसे बोला जाता है, प्रत्यावर्ती को इंग्लिश में अल्टरनेटिंग बोलते हैं, तो ये कहलाता है alternating current. Alternating current यानी AC voltage, AC current, AC current. वैसे alternating current मतलब एसी ही हुआ, बट बोलते alternating current है। इसे हिंदी में बोलेंगे pratyavarti dhara, pratyavarti dhara। और दूसरा क्या आएगा, प्रत्यावर्ती विभव या प्रत्यावर्ती वोल्टेज, एसी, ए प्रत्यावर्ती विभव को क्या बोलते हैं, एसी वोल्टेज, एसी वोल्टेज, ठीक है। तो ये इनका नामकरण हो गया। अब देख लेते हैं कि किस तरीके से ये इनमें फ़र्क हुआ करता है, उसको देख लेते हैं कि किस तरीके से ये हमें समझ में आती है कि कहाँ पर एसी है, कहाँ पर डीसी है। इसको हम देख लेते हैं कि कहाँ पर एसी और कहाँ पर डीसी हमें समझ में आएगी। देखिए, डीसी वोल्टेज के नाम से उपलब्ध है डिस्ट यानी कि डायरेक्ट करंट, ऐसी करंट जो अपने डायरेक्शन को ना बदले, अपने ऐसी करंट अपने डायरेक्शन को ना बदले, ऐसी करंट को हम क्या बोलते हैं, डायरेक्ट करंट बोलते हैं। तो मान लीजिए ये आपके पास में समय का एक्सिस है, ये समय अक्ष है और ये करंट की अक्ष है। <clears throat> ये ये करंट की अक्ष है। तो आप ध्यान से देखिए, ये जो करंट है आपके पास में, मान लीजिए करंट कोई एम्पियर है, कितने एम्पियर है? तीन एम्पियर। तो तीन एम्पियर की करंट समय के साथ बही जा रही, बही जा रही है, ओके। तो ये करंट देखिए ध्यान से, ये करंट दिशा में परिवर्तन नहीं कर रही है, ये करंट दिशा में परिवर्तन नहीं कर रही है और इसका परिमाण भी नहीं बदल रहा है दोस्तों। तो इसको हम बोलते हैं प्योर डीसी। क्या बोलते हैं? प्योर डीसी। जो करंट आपका हुआ करता है प्योर डीसी है, ओके। अगर आपके पास जो करंट है ये भी देखिए कम हो रही है थोड़ी सी, देखिए यहाँ पर करंट जो है वो कम हो गई है, मगर करंट ने दिशा नहीं बदली है। क्यों? क्योंकि करंट धनात्मक क्षेत्र में चल रही है। ये पूरा का पूरा जो है ये क्या है? पूरा का पूरा धनात्मक क्षेत्र है। तो ये भी क्या है? ये भी डीसी है, मगर इस डीसी का परिमाण घट रहा है। पहले तीन एम्पियर था, फिर दो एम्पियर हो गया, फिर एक एम्पियर कम होता जा रहा है, हो सकता है बाद में जीरो हो जाए। तो ये भी क्या है आपके पास में? डीसी है, ठीक है। तो ये डीसी करंट कहलाती है, इसको हम डीसी करंट बोलते हैं, दिष्ट करंट बोलते हैं। अब यदि वोल्टेज की बात की जाए, डीसी वोल्टेज की, <clears throat> तो आपके मोबाइल आउटपुट में जो वोल्टेज मिलता है वो क्या मिलता है? डीसी वोल्टेज मिलता है। जैसे कि आपने यहाँ पे है थ्री वोल्ट का वोल्टेज ले लिया है, ओके। कांस्टेंट वोल्टेज आपको कितने का मिलता है? थ्री वोल्टेज का। तो यहाँ पे ये वोल्टेज एक्सेस है और यहाँ पर ये कितना है? थ्री बना हुआ है। मतलब आपके मोबाइल से थ्री वोल्टेज का आउटपुट आपको मिल रहा है और ये समय बढ़ रहा है, तो ये डीसी वोल्टेज हो गया। अब देखते हैं एसी वोल्टेज। ऐसा वोल्टेज जो समय के साथ बदलता है उसको एसी वोल्टेज बोलते हैं। अब एसी डीसी आपने सारे देख लिए, अब एसी देखिए। देखो, देखो एसी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है डायरेक्शन चेंज करना। एसी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है डायरेक्शन चेंज करना। अगर कोई करंट या कोई वोल्टेज अगर एक निश्चित अंतराल के बाद अपनी डायरेक्शन चेंज कर रहा है, एक रेगुलर इंटरवल के बाद अपनी डायरेक्शन चेंज कर रहा है, तो उसे आप क्या बोलेंगे? उसे आप बोलेंगे एसी वोल्टेज, ओके, या एसी करंट आप बोलेंगे। देखिए मैं आपके सामने एक डायग्राम बनाता हूं और मैं पूछूंगा आपसे कि वो डीसी है कि एसी है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर आपके सामने डायग्राम बनाया, ये इस तरीके से करंट उठी, फिर इधर आ गई, फिर करंट उठी, फिर इधर आ गई, फिर करंट उठी, फिर इधर आ गई। तो करंट की वैल्यू देखिए जीरो से लेके हायर लेवल तक जा रही है, सपोज थ्री एम्पियर तक जा रही है, और फिर थ्री से ज़ीरो हो रही है, फिर ज़ीरो से थ्री जा रही है, फिर थ्री से ज़ीरो हो रही है, फिर ज़ीरो से थ्री जा रही है, फिर थ्री से ज़ीरो हो रही है। क्या ये एसी है कि नहीं है बताइए? क्या ये एसी है? क्या ये alternating current है? क्या ये pratyavarti dhara है?
Yes sir.
नहीं, ये pratyavarti dhara नहीं है, क्योंकि देखिए इस मेन जो काम होता है, मैंने बताया था ना, pratyavarti dhara में नेगेटिव मतलब धारा की दिशा पलटनी चाहिए। यहाँ पर कहीं भी धारा की दिशा नहीं पलटी हुई है, करंट कम ज़्यादा हो रही है मगर धारा देखो कहीं पर भी ऋणात्मक दिशा में नहीं गई है। मतलब सर्किट में यदि करंट, ये कोई सर्किट लगा हुआ है, ये बल्ब लगा हुआ है, यहाँ पे बैटरी लगी हुई है, ओके, तो करंट एक ही दिशा में चलेगी, कम होगी ज़्यादा होगी वो बात अलग है, मगर करंट की उल्टी दिशा में करंट नहीं चलेगी। और जब तक करंट उल्टे दिशा में ना चले एक निश्चित अंतराल के बाद, तो उसको हम बोलते हैं pratyavarti dhara। तो pratyavarti dhara की परिभाषा है, अगर किसी दिए गए परिपथ में जाने वाली धारा एक निश्चित समय अंतराल के बाद अपनी दिशा को अपनी दिशा को पलट देती है तो उस धारा को हम क्या बोलते हैं, pratyavarti dhara बोलते हैं। और यहाँ पर दिशा नहीं पलटी गई है तो देखिए pratyavarti dhara नहीं है। बट यदि मैं आपके सामने दिखाऊं एक धारा, देखिए किस तरीके से ये धारा फ्लो हो रही है। ये धारा फ्लो हुई, ये देखिए, तो ये सर्किट में एक दिशा में धारा फ्लो होगी, बढ़ गई घट गई वो अलग बात है। उसके बाद देखिए फिर से ये धारा दूसरी दिशा में फ्लो हो रही है। अब क्या होगा, अगर सर्किट में पहले बार में धारा एंटी क्लॉकवाइज थी तो दूसरे बार में धारा कैसी चलेगी, क्लॉकवाइज, मतलब सर्किट में बहने वाली दिशा बदल गई। तो ये प्लस माइनस, फिर प्लस, फिर माइनस, फिर प्लस, फिर माइनस। तो जहाँ भी आप देखो माइनस में गई है धारा, ओके, जहाँ पर आप देखो माइनस में गई है धारा, और देखो क्या यही यही पैटर्न बन रहा है, और अगर यही यही पैटर्न बन रहा मतलब निश्चित समय अंतराल के बाद धारा फिर से धनात्मक हो जाती है और फिर निश्चित समय अंतराल के बाद फिर से ऋणात्मक हो जाती है, तो इसे क्या बोलते हैं, इसे आप बोलते हैं pratyavarti dhara। ये है pratyavarti dhara का एक एग्जाम्पल। और यहाँ पर ये जो वक्र बन रहा है, इस वक्र को बोलते हैं ज्या वक्र, इंग्लिश में बोलते हैं साइनोसोइडल, और ये कहलाता है ज्या वक्र। मतलब यहाँ पर जो pratyavarti dhara है वो ज्या वक्र को मान रही है। ये जो pratyavarti dhara है ज्या वक्र के रूप में आगे बढ़ रही है। तो ये हो गई pratyavarti dhara का स्वरूप, ओके, <clears throat> एसी वोल्टेज। अब इसके बाद बात करते हैं, एसी वोल्टेज तो आ गया है। अब बहुत सारी देखिए pratyavarti dhara के तरीके एसी वोल्टेज या एसी करंट हो सकते हैं। और यहाँ पर देखिए ये जो pratyavarti dhara है ये समय के साथ बदल रही है, ओके, ये समय के साथ क्या हो रही है, बदल रही है। तो मतलब इनका जो फंक्शन होगा वो किसके रूप में होगा, टाइम के रूप में होगा। इसका फंक्शन किसके रूप में होगा, टाइम के रूप में। जैसे यहाँ पर देखिए डीसी में फंक्शन टाइम के रूप में नहीं होता था, यहाँ पर बोलते थे आई बराबर थ्री एम्पियर अगर धारा कांस्टेंट है। बट यहाँ पर आई जो होगा वो कैसे चलेगा, आई सबसे पहले स्मॉल रखिएगा तो, है ना, तो आई और किसके साथ, समय के साथ, I T is equal to formula I zero sine omega T. ये नोट कर लीजिए, ये pratyavarti dhara का फलन है। जो चीज़ें समय के साथ बदलती हैं उनको समय के साथ फलन के रूप में लिखा जाता है। तो I equal to I zero sine omega T, ये क्लास एलेवेंथ से आता है।
I equal to I zero sine omega T, ये प्रत्यावर्ती धारा का फलन है। और अगर आप वोल्टेज की बात करते हैं, यहाँ पे कहते नहीं सर हमें तो वोल्टेज लेना है, तो V equal to V zero sine omega T, V equal to V zero sine omega T, ये वोल्टेज का फलन है, मतलब ये वोल्टेज का बदलाव है। वोल्टेज के साथ साइन ओमेगा टी लग गया, मतलब साइन वेव के साथ वोल्टेज भी बदलेगा। जैसे साइन बदलती है वेव, वैसे वोल्टेज बदलेगा V zero sine omega T. और बोलोगे वी जीरो क्या है? वी जीरो अधिकतम मान है, तो ये देखिए यहाँ पे वी जीरो आएगा, अधिकतम मान। अधिकतम मान को ही हम बोलते हैं शिखर मान, मतलब सबसे ज़्यादा वैल्यू, इसे अधिकतम मान या शिखर मान बोला जाता है। तो ये क्या कहलाता है? शिखर मान। किसका? वोल्टेज का। और अगर शिखर मान किसका कहलाएगा? वोल्टेज का। और अगर आपका धारा का समीकरण I बराबर I zero sine omega T होगा, तो ये क्या होगा? ये होगा धारा का शिखर मान। आई जीरो क्या होगा? धारा का शिखर मान। तो अभी बहुत बार इसकी प्रैक्टिस आएगी। मेन तो हम यहाँ पे ये सीखने के लिए थे कि कौन सी धारा प्रत्यावर्ती होगी, कौन सी धारा दिष्ट होगी। एक और धारा मैं आपके सामने बना रहा हूँ, ये देखिए प्रत्यावर्ती धारा है ये, ये देखिए, यस। तो ये देखिए धारा एक निश्चित अंतराल के बाद अपनी दिशा को पलट देती है। तो पहले धारा में सर्किट प्लस में करंट है, फिर ये माइनस, मतलब करंट की डायरेक्शन बदल गई, फिर डायरेक्शन बदल गई, फिर डायरेक्शन बदल गई। तो एक निश्चित समय अंतराल के बाद जिस परिपथ में धारा की दिशा बदल जाती है, ऐसी धारा को प्रत्यावर्ती धारा बोला जाता है। तो प्रत्यावर्ती धारा का पहला समीकरण परिभाषा, वह विद्युत धारा जिसके परिमाण एवं दिशा दोनों समय के साथ सतत आवर्ती रूप से। देखो भैया, आप कहो कि सर आपने परिमाण नहीं बोला है, मैंने बिल्कुल नहीं बोला है, मगर ऐसा नहीं है कि परिमाण नहीं बदलेगा। अरे भैया दिशा बदलने के लिए परिमाण तो बदलना ही पड़ेगा भाई। परिमाण मतलब आपको अगर ज़्यादा से कम होना है तो परिमाण बदलेगा ना, तभी तो आप निगेटिव में जाओगे। तो बिना दिशा बदलने के लिए परिमाण बदले बिना कभी काम नहीं हो सकता है, है ना। जैसे आप मान लीजिए उत्तर की तरफ जा रहे हैं और आपको दक्षिण की तरफ जाना है, तो आपको परिमाण अपना गति रोकना पड़ेगा, तभी तो मुड़ोगे। बिना रुके आप कभी मुड़ नहीं सकते हो। इसलिए परिमाण जब दिशा परिवर्तित होगी तो परिमाण साथ ही साथ परिवर्तित हो ही जाएगा। तो वह विद्युत धारा जिसका परिमाण एवं दिशा दोनों समय के साथ आवर्ती रूप से परिवर्तित होते रहते हैं, उसे प्रत्यावर्ती धारा कहते हैं, उसे प्रत्यावर्ती धारा कहते हैं। तो ये क्या बन गया आपके पास? एसी बन गया। अब आप इससे एक चीज़ कंफ्यूज हो जाओगे कि सर ये भी तो है, ये भी तो है, इसमें भी तो परिमाण बदल रहा है। देखिए परिमाण पहले धारा का प्रबलता बढ़ी और फिर इसके बाद घटी, फिर बढ़ी, फिर घटी, फिर बढ़ी, फिर घटी। तो भैया केवल परिमाण बदल रहा है यहाँ पे, यहाँ पे दिशा नहीं बदल रही है। तो केवल परिमाण बदला है, डायरेक्शन नहीं बदली है। इसलिए कौन सी करंट है? डीसी है। लगती है एसी के जैसे, मगर ये कौन सी करंट है? डीसी है। हालांकि शुद्ध डीसी नहीं है बच्चों, शुद्ध डीसी नहीं है ये, इसमें थोड़ा सा ये उछल कूद मिली हुई है, इसलिए इस डीसी को बोलते हैं पल्सेटिंग डीसी। इंग्लिश में इसका नाम होता है पल्सेटिंग डीसी।
पल्सेटिंग डीसी, ठीक है ना। और आप जो रेक्टिफायर पढ़ोगे, रेक्टिफायर आपको शुद्ध डीसी बना के नहीं देता है, रेक्टिफायर आपको यही पल्सेटिंग डीसी बना करके देता है। उसके बाद में उसमें फिल्टर और स्टेबलाइजर लगाए जाते हैं मोबाइल के अंदर, तो आपको शुद्ध डीसी मिला करती है तीन साढ़े तीन वोल्ट की। चलिए अब आइए बात करते हैं कि शुद्ध, आ, आ, अभी जो अपन ने देख लिया है कि I equal to I zero sine omega T में, उसमें देख लेते हैं क्या क्या चीज़ें मिली हुई हैं। तो हमारे पास ये जो समीकरण है I बराबर है I zero sine omega T, I zero sine omega T. देखिए तो ये जो है धारा का समीकरण है, प्रत्यावर्ती धारा का समीकरण है। धारा कहाँ से स्टार्ट होगी? जीरो से, क्योंकि t equal to zero put कर दीजिए तो t equal to zero put करने पर साइन जीरो जीरो हो जाएगा और साइन जीरो जीरो होने पर इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी? जीरो। तो देखिए यहाँ पर धारा इस प्रकार से पल्स फॉर्म में समय के साथ आगे बढ़ती जाएगी, पल्स फॉर्म में समय के साथ आगे बढ़ती जाएगी। ओके, सो ये आई जीरो क्या है? आई जीरो यहाँ पर कहलाता है शिखर मान। ओमेगा क्या कहलाता है? ओमेगा कहलाता है धारा की कोणीय आवृत्ति। जी हाँ, ओमेगा क्या है? इस प्रत्यावर्ती धारा की कोणीय आवृत्ति, इसे बोलते हैं कोणीय आवृत्ति, ठीक है ना, कोणीय आवृत्ति कहलाती है। और कोणीय आवृत्ति का फॉर्मूला याद कर लीजिए, काम में आएगा, omega equal to two pi upon T, omega equal to two pi upon T. So इसको लिख सकता हूँ मैं omega equal to two pi और टी को लिख दिया अपॉन वाले को one by T. So omega equal to कितना हो गया? Two pi F, omega equal to two pi F. ये हो गया कोणीय आवृत्ति हो गया, ठीक है। और टी क्या है? समय है। टी क्या है? समय है। जिस समय पर आप बात कर रहे हैं, मान लीजिए आपका समय कितना है तीन सेकंड, तो तीन सेकंड में धारा यहाँ पर थी तो आपको तीन सेकंड वाली धारा मिल जाएगी। तो ये तीन सेकंड इस तरीके से आप धारा देख सकते हैं। तो मैंने पूरा परिचय दे दिया आपको, E बराबर I zero I sorry I बराबर I zero sine omega T, मतलब जो धारा है आई बराबर I zero sine omega T, ठीक है। अगर आप यहाँ वोल्टेज का समीकरण लिखते तो क्या बनता? V बराबर V zero sine omega T. अगर आप यहाँ विद्युत वाहक बल का समीकरण लिखते तो क्या बनता? विद्युत वाहक बल का समीकरण E, E से डिनोट करते हैं, बराबर E zero sine omega T. तो ये बदलाव वाले समीकरण हैं और ये बदलाव धनात्मक भी है, ऋणात्मक भी है, इसलिए ये सब के सब क्या हैं? ये प्रत्यावर्ती राशियां हैं। चाहे वो वोल्टेज हो, चाहे वो करंट हो, चाहे वो विद्युत वाहक बल हो, ये सब की सब कैसी राशियां हैं? ये प्रत्यावर्ती राशियां हैं। देखिए तो लिखा हुआ है कि प्रत्यावर्ती वोल्टेज V बराबर V naught sine omega T या धारा जो होती है I बराबर I naught sine omega T होती है। अभी लर्निंग फैक्ट है कि हमारे देश में जो फ्रिक्वेंसी आती है वो कितनी होती है? 50 हर्ट्ज। याद रखिएगा हमारे पास कोणीय आवृत्ति 50 हर्ट्ज नहीं है, सिंपल आवृत्ति जो F होती है, F बराबर कितनी होती है? 50 हर्ट्ज।
एफ बराबर कितनी है? 50 हर्ट्ज। तो अभी जो मैंने आपको बताया था कि <clears throat> F equal to fifty hertz, ये देखिए यहाँ पे मैंने ओमेगा बताया था, ओमेगा इक्वल टू होता है टू पाई बाई टी, और omega equal to two pi into one upon T को लिख दिया अपन ने टू पाई एफ। तो हिंदुस्तान में यदि बात की जाए कि आपके पास अगर कोणीय आवृत्ति कितनी होगी तो two into five into F की जगह कितना रख दीजिए 50 हर्ट्ज, तो आंसर कितना आ जाएगा ओ omega equal to hundred pi, और इसकी इकाई होती है रेडियन पर सेकेंड, ओमेगा की इकाई होती है रेडियन पर सेकेंड। ओके, तो इस तरीके से आपके पास ये ओमेगा निकल गई है कोणीय आवृत्ति, मगर जो आवृत्ति होती है सिंपल आवृत्ति वो कितनी होती है 50 हर्ट्ज हुआ करती है। हम आवृत्ति के बारे में हम जान लेते हैं। देखिए जरा आवृत्ति क्या है, दो चीज़ें यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा, एक बताऊंगा आवर्तकाल। तो आवर्तकाल क्या है, कोई pratyavarti dhara है वो अपना एक चक्कर जितने समय में कंप्लीट करती है। मान लीजिए ये pratyavarti dhara है और ये pratyavarti dhara का एक जीवन काल है, आप देख लीजिए शुरुआत भी यहाँ से ख़त्म भी यहाँ पे, तो एक जीवन काल में लगने वाला समय कहलाता है इसका टाइम पीरियड, यानी कि आवर्तकाल। ये एक पीरियड जो इसका होता है आवर्तकाल कहलाता है। एक pratyavarti dhara को एक चक्र संपूर्ण करने में लगा हुआ समय। अब आवृत्ति क्या होती है ये समझो। देखिए तो pratyavarti dhara का समय अंतराल यानी आवर्तकाल हमने कितना निकाला टी, मतलब pratyavarti dhara का आवर्तकाल टी है, यानी कि टी सेकंड में कितने चक्कर लगाएगी pratyavarti dhara, एक चक्कर। टी सेकंड में कितने चक्कर लगाएगी, एक चक्कर लगाएगी, एक वाइब्रेशन करेगी, एक चक्कर लगाएगी। तो मैं पूछूंगा एक सेकंड में कितने चक्कर लगाएगी, तो एक सेकंड में equal to one upon T चक्कर, एक सेकंड में वन अपॉन टी चक्कर, और वन अपॉन टी को हम क्या बोलते हैं, आवृत्ति। तो आवृत्ति इज इक्वल टू कितना हो गया वन अपॉन टी, मतलब प्रति एकांक समय में लगाए गए चक्कर या प्रति सेकंड में हुए चक्कर, मतलब एक सेकंड में <clears throat> चक्रण की संख्या, चक्रण की संख्या। तो आप देखिए, आप इंडिया में जो है वो है 50 हर्ट्ज, मतलब एक सेकंड में जो इंडिया की सप्लाई है वो कितने बार कितने चक्कर लगा लेती, 50 चक्कर। तो देखिए ये सप्लाई है, ये एक चक्कर हुआ, ये दूसरा चक्कर हुआ, ये तीसरा चक्कर हुआ, ये चौथा चक्कर हुआ, ऐसे करके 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 कितने 50 चक्कर जब लगेंगे तब एक सेकंड पूरा होगा। मतलब यहाँ से यहाँ तक का टाइम कितने सेकंड है, एक सेकंड। तो ये 50 चक्कर जब लग जाएंगे तब आपका एक सेकंड हो जाएगा और आपकी एसी सप्लाई, अ, एक चक्कर पूरा, सॉरी अपना 50 हर्ट्ज पूरा कर चुकी होगी, क्योंकि एक सेकंड में 50 चक्कर लग चुके होंगे। तो देखिए इस तरीके से अगर आपका बल्ब जल रहा है, बल्ब में जाने वाली धारा एक सेकंड में 50 चक्कर कर रही है, तो बल्ब को ऑन करने के बाद, यहाँ पे आपने बल्ब को ऑन किया है, पहले बंद था ना, बल्ब को ऑन करने के बाद देखिए बल्ब ने कितने बार बुझा है, तो पहली बार ये बुझा और दूसरी बार ये बुझा, समझ में आया ना। तो पहली बार ये बुझ गया और दूसरी बार 100 बुझ गया, मतलब कि एक चक्कर में बल्ब जो है कितने बार बुझता है? दो बार। एक चक्कर में बल्ब जो है दो बार बुझ रहा है। देखिए यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ बड़े वाले डायग्राम में। देखिए एक चक्कर में बल्ब स्टार्ट यहाँ से हुआ, यहाँ से ऑन हुआ, तो एक बार ये बुझा, फिर एक बार ये बुझा, फिर देखो दूसरे चक्कर में एक बार ये बुझेगा, एक बार ये बुझेगा। ऐसे कितने चक्कर चल रहे हैं? पचास चक्कर। तो पचास चक्कर में जब एक चक्कर में दो बार बुझता है तो पचास गुणे दो यानी कितना? सौ। मतलब कल्पना कीजिए कि एक सेकंड में जो आपका बल्ब होता है, विद्युत बल्ब, सूर्या कंपनी या कोई और कंपनी वाला, वो कितने बार जलता बुझता है? सौ बार जलता है और सौ बार बुझता है। <clears throat> और ये सब कुछ एक सेकंड में होता है। तो एक सेकंड में ये इतनी तेज़ी से स्पीड है कि आपको समझ में नहीं आता और आपका बल्ब आपको बिल्कुल जलता हुआ दिखाई देता है। बट एक्चुअली आपका बल्ब जो है सौ बार जलता है और सौ बार बुझता है, बट एक सेकंड के कारण वो आपको बिल्कुल जलता हुआ दिखाई देता है। समझ गए ना? तो ये फ्रिक्वेंसी का चमत्कार है कि आपको बल्ब जो है बिल्कुल जलता बुझता है मगर आपको दिखाई नहीं देता है। अगर उसी फ्रिक्वेंसी को आप एकदम लो कर देंगे, कम कर देंगे, अगर आप 10 हर्ट्ज़ या 5 हर्ट्ज़ करके लेके आएंगे तो आपका बल्ब आपको जलता बुझता जलता बुझता जलता बुझता दिखाई देगा, अगर आप फ्रिक्वेंसी कम कर देंगे। चलिए, <clears throat> तो भारत में <clears throat> pratyavarti dhara की आवृत्ति कितनी है? 50 हर्ट्ज़, ठीक है ना। अब इसके बाद आता है धारा का औसत मान। धारा का औसत मान कि धारा का औसत मान क्या होता है। देखिए औसत मान का मतलब क्या है भाई, आपके पास कोई pratyavarti dhara मान लो बह रही है, ये बह रही है आपके पास कोई pratyavarti dhara किसी दिए गए समय अंतराल तक बह रही है। मान लो ये एक चक्र है, <clears throat> ये एक चक्र है, यहां से यहां तक आपने धारा किसी सर्किट में भेजी, किसी सर्किट में भेजी, तो एक चक्र में क्या हुआ, आवेश एक तरफ गए आधे चक्र में और आधे तरफ गए लौट करके दूसरे आधे चक्र में। तो एक तरफ की धारा धनात्मक बन गई और एक तरफ की धारा ऋणात्मक बन गई। और आप कहेंगे एक चक्र में धारा का औसत मान कितना होता है, तो जितने आवेश लेफ्ट से राइट गए होंगे उतने आवेश राइट से लेफ्ट आए होंगे, तो कुल धारा का मान एक चक्र में कितना होता है, जीरो। तो अपनी कॉपी में लिख लीजिए, इंपॉर्टेंट, I average एक चक्र में pratyavarti dhara का औसत मान शून्य होता है। का औसत मान जो होता है वो क्या होता है, शून्य होता है। एक चक्र में pratyavarti dhara का औसत मान जो हुआ करता है शून्य होता है, ठीक है ना। तो आप एक चक्र ही नहीं, आप चाहे पांच चक्र ले लो। देखो जैसे यहाँ पे है, ये आप पहला चक्र ले लिए हो, ये दूसरा चक्र ले लो, चाहे तीसरा ले लो, बट पूरा का पूरा लेना। तो अगर आप कितने भी चक्र ले रहे हो तो आपका औसत मान कितना आएगा, आपके पास में शून्य आएगा। आपका जो औसत मान है वो शून्य आएगा, ठीक।
यस, तो औसत मान निकालने के लिए हम क्या करते हैं, एवरेज करते हैं, इंटीग्रेशन बोलते हैं उसको। देखिए तो कैसे करेंगे, धारा का मान बटे कुल समय। तो यदि आप तीन चक्र की बात कर रहे हो तो एक, दो और तीन, ये देखिए, तो यहाँ से स्टार्ट होगा टी इक्वल टू जीरो, और देखो ये कंप्लीट क्या है, यहाँ पे वन टी है, ये एक, एक आवर्तकाल, ये दो आवर्तकाल टू टी, और ये कितना है तीन आवर्तकाल थ्री टी। तो जीरो से लेके थ्री टी, समय जीरो से लेके कितना थ्री टी, धारा का समाकलन बटे कुल समय कितना है थ्री टी, आंसर कितना होगा जीरो। क्यों? अब ये थोड़ा सा हाई लेवल पे मैंने बता दिया आपको कि थोड़ी सी समझ डेवलप हो जाए। क्यों धारा का मान जीरो होगा? क्योंकि औसत है ना, एक चक्कर का संपूर्ण चक्र का औसत जीरो होता है, इसलिए औसत मान धारा का एक चक्कर के लिए जीरो होता है। तो हमारे सिलेबस में क्या है, दो काम है। हम लोग आधे चक्र के लिए धारा का औसत मान निकालेंगे, अर्ध चक्र के लिए, एक हम अर्ध चक्र के लिए धारा का औसत मान निकालने जा रहे हैं। तो नोट कर लीजिए, pratyavarti dhara का औसत मान या माध्य मान, ये किसके लिए दोस्तों, अर्ध चक्र के लिए है, ठीक है ना। अर्ध चक्र के लिए zero point six C seven I zero ये निकालता है औसत मान, जहां आई जीरो क्या होता है, शिखर मान हुआ करता है। ये अभी हम इसको आपको प्रूफ करा रहे हैं कि अर्ध चक्र के लिए हम pratyavarti dhara का औसत मान कैसे निकालेंगे। ओके, zero point six three seven I zero, या इसको अच्छे से देखा जाए तो I mean, M for mean, mean मतलब एवरेज, औसत, एम आई मीन बराबर होता है। इसको यदि आप zero point six three seven को परसेंटेज में लिखोगे तो कितना आएगा, sixty three point seven I zero, sixty three point seven percentage of I zero, ठीक ना। इसको थोड़ा सा मैं सही कर दूं, क्या बनेगा ये, sixty three point seven percent किसका, आई जीरो का। मतलब जो औसत मान होता है वो अधिकतम मान का लगभग कितने परसेंट होता है, लगभग लगभग चौंसठ परसेंट। तो जो pratyavarti dhara का औसत मान होता है वो अधिकतम धारा का कितने परसेंट होता है, चौंसठ परसेंट। मतलब मान के चलो अगर अधिकतम धारा यहाँ पर आ रही है तो ये आई जीरो है और ये आई जीरो का सौ परसेंट होगा, मतलब अधिकतम मतलब सौ परसेंट, तो इसका चौंसठ परसेंट लगभग ये पचास होगा और पचास से थोड़ा सा ऊपर चौंसठ परसेंट, मतलब जो एवरेज धारा आएगी वो यहाँ पे इसकी वैल्यू इतनी होगी सिक्सटी फोर परसेंट के इक्वल। चलिए कंसेप्ट मैंने थोड़े लंबे कर दिए, डिफिकल्टी ज़्यादा मैंने बता दी है, मगर आप इनको देख के भ्रमित मत होइए, डरिए मत, अभी ये सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा, है ना। जब मैं इसका डेरिवेशन करता हूँ तो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि ये चौंसठ परसेंट सौ परसेंट क्या बोल रहा हूँ। अगले में भी सत्तर पॉइंट सात परसेंट आएगा, बट उसको देख के बिल्कुल मत डरिए, इसको हम आगे बढ़ाते हैं।
चलिए, तो क्या डेरिवेशन है हमारा, हम निकालने वाले हैं pratyavarti dhara का औसत मान। हम pratyavarti dhara का औसत मान निकालेंगे। तो चलिए आइए pratyavarti dhara का औसत मान निकालते हैं। ए तो अर्ध चक्र के लिए हम pratyavarti dhara का औसत मान निकालेंगे। किससे, कितने चक्र के लिए? अर्ध चक्र के लिए। तो चलिए देखिए, ये आपके पास में अर्ध चक्र है, ओके। ये चक्र नीचे वाला हमारे किसी काम का नहीं है। तो क्या करना है, देखिए स्टार्टिंग हुई जीरो और यहाँ से लेके टी बाई टू, और हमें निकालना है औसत मान। तो आपको पता है आई एवरेज औसत इक्वल टू कुल संख्याओं का योग बटे दी गई संख्या, है ना, कुल राशियों का योग बटे आंकड़ों की संख्या या राशियों की संख्या, ये होती है। तो देखिए यहाँ पर जब स्टार्ट होगा तो आपके पास में धारा के मान कितने सारे आएँगे, बहुत सारे। इस बिंदु पर भी अलग है, इस बिंदु पर भी अलग है, इस बिंदु पर भी अलग है। और कैसा फलन है, सतत फलन है। तो सतत फलन के लिए क्या लगता है, इंटीग्रेशन लगता है। तो लिमिट लगेगी जीरो से लेके कहाँ तक, टी बाई टू तक। और कौन बदलाव कर रहा है, धारा बदलाव कर रही है। तो धारा का इंटीग्रेशन, आई टी का इंटीग्रेशन, आई टी का इंटीग्रेशन डी टी, और नीचे क्या आ जाएगा, नीचे आ जाएगा आंकड़ों की संख्या। तो टोटल आंकड़े कहाँ से कहाँ तक बदल रहे हैं, जीरो से लेके टी बाई टू तक। तो यहाँ पे मेरे पास कितना आएगा, T by two divided by T by two. तो ये मैंने टी बाई टू से आपको क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया इसमें, ओके। तो अब देखिए, टी बाई टू को मैं ऊपर लाके यहाँ टू अपॉन टी भी लिख सकता हूँ। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे टू अपॉन टी कर दिया, टी बाई टू को ला करके, क्योंकि टू पलट जाएगा, ऊपर चला जाएगा और <clears throat> नीचे टी बच जाएगा। अब मैं वैल्यू पुट करता हूँ, देखिए यहाँ पे जीरो से लेके टी बाई टू, फलन की वैल्यू कितनी आई की, I zero sine omega T, ये है मेरे पास value I zero sine omega T की। सो टू अपॉन टी, देखिए आई जीरो बाहर आ चुका है और केवल इंटीग्रेशन के अंदर कौन बैठेगा, जीरो से लेके टी बाई टू, और यहाँ पे आ गया कितना अपने पास में, साइन ओमेगा टी। हम इसका इंटीग्रेशन भी कर रहे हैं तो यहाँ पे डी टी लगा लीजिए, ये कर दिया भाई साहब। अब इसके बाद क्या करना है, यस, अब जो है आपको समाकलन करना है, तो टू अपॉन टी, ओके, आई जीरो, और आपको पता है कि साइन ओमेगा टी का समाकलन कितना होता है, cos omega T, cos omega T, और जो चीज़ मल्टीप्लाई में होती है टी के वो डिवाइड में आती है। इंटीग्रेशन की एक खास बात होती है कि मल्टीप्लाई की चीज़ डिवाइड में आ जाती है। तो cos omega T upon omega, और लिमिट लगी हुई है जीरो से लेके कितनी, टी बाई टू। चलिए तो अब समय आ चुका है लिमिट पुट करने का, okay. So two upon T, two upon T, ठीक है ना, इंटू आई जीरो। ओमेगा की वैल्यू कितनी होती है, टू पाई बाई टी, तो ओमेगा की वैल्यू टू पाई और ऊपर आ जाएगा टी, तो टी से टी तो लो कैंसिल हो ही गया, टू से टू भी कैंसिल हो गया, बहुत बढ़िया। और अब लिमिट पुट करनी है तो यहाँ कितना आ जाएगा कॉस ओमेगा, और अपर लिमिट कितनी है T by two minus cos zero, ठीक है। तो ये देखिए आपके पास कितना वैल्यू आने वाली है। अच्छा, साइन का इंटीग्रेशन में माइनस भी आता है जो मैं भूल गया था, साइन का integration minus cos omega T होता है, तो वो मैं भूल गया था, वो मैं माइनस लगा देता हूँ यहाँ पे। चलिए, तो बाहर कितना बचा, बाहर बच चुका है माइनस का I naught I zero upon pi, और यहाँ पे कॉस ओमेगा यानी कि टू पाई बाई टी और साथ में भाई साहब टी बाई टू। ये देखो ओमेगा की वैल्यू पुट कर दी टू पाई बाई टी और टी बाई टू माइनस कितना, कॉस जीरो की वैल्यू कितनी हो गई वन। अब टी से टी क्या हो गया कैंसिल, टू से टू भी क्या हो गया कैंसिल, ओके। तो आपके पास कितना आ गया आई जीरो अपॉन पाई और साथ में कॉस पाई हुआ कितना, बाहर माइनस भी है, कॉस पाई बचा है, कॉस पाई की वैल्यू माइनस वन और ये भी माइनस वन, मतलब माइनस माइनस वन कितना हो गया माइनस टू, और ये माइनस इसके साथ जाके अटैक किया तो कितना हो गया two I naught upon pi. बिल्कुल सही आई है। धारा का एवरेज मान अर्ध चक्कर के लिए कितना होता है two upon pi I naught. देखा था ना हमने अभी two upon pi I naught, यहाँ पे पूरा नहीं लिखा हुआ है, यहाँ पे इसको हल कर दिया गया है टू अपॉन पाई को। तो टू अपॉन पाई को हल करने के बाद आपके पास इतना आ जाएगा, क्योंकि आप जानते हैं कि टू तो टू होता है, पाई कितना होता है थ्री पॉइंट वन फोर। तो चलिए मैं दिखा देता हूँ आपको two upon three point one four कितना होता है। तो two divided by three point three point one four equals to किया मैंने, देखिए, अच्छा इक्वल्स टू हुआ ही नहीं, two divided by three point one four equals to कर रहा हूँ, ये देखिए जीरो पॉइंट सिक्स थ्री सिक्स और सिक्स के बाद नाइन है तो zero point six three seven आ जाएगा। तो बिल्कुल सही है, हमारे पास जो हमने किया है वो एकदम सही आ रहा है। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, I average equal to zero point six three seven of I naught. ये आ चुका है हमारे पास धारा का औसत मान। कौन सी धारा का, pratyavarti dhara का औसत मान। कहाँ तक के लिए, अर्ध चक्कर के लिए दोस्तों, क्योंकि पूर्ण चक्र में तो मान जीरो हो जाएगा। तो ये हमारा अर्ध चक्कर तक का औसत मान है। और मैं इसे कैसे याद करता हूँ, मैं इसे ऐसे याद करता हूँ, आई एवरेज इक्वल टू ऊपर क्या है आई जीरो और साथ में क्या था टू अपॉन पाई। तो मैं क्या करता हूँ, जानबूझ करके इसे नीचे पाई बाई टू लिख देता हूँ, क्योंकि पलटी मार के तो टू अपॉन पाई हो जाएगा, तो मुझे कभी नहीं भूलता है।
इस तरीके से मैं याद रखता हूँ कि एवरेज धारा जो होती है वो I zero upon pi by two, I zero upon pi by two. तो इस तरीके से अपने अपने याद करने के तरीके हैं, आपका कोई अलग तरीका होगा, हो सकता हो बहुत अच्छा हो, तो उससे आप ज़रूर याद करिए। फिलहाल के लिए इस डेरिवेशन को नोट करिए। स्टूडेंट, मैं एक बात आपको यहाँ पे और बताना चाहूँगा कि जैसे कई बार क्या होता है, देखिए I इक्वल टू, एक सेकेंड, एक सेकेंड भाई, I equal to zero point six three seven I naught आपके पास आ रहा है। तो यदि आप इसको लिखे लिखें तो क्या लिख सकते हैं, यदि इस डेसिमल को डिसॉल्व कर दें, देखो आप ऐसे समझो, sixty three six three seven upon one thousand I zero, ये लिख सकते हैं आप इसको। Okay, sixty three six thirty seven upon one thousand. अब यदि आप इसको परसेंटेज में लिखना चाहते हैं तो क्या करते हैं, किसी चीज़ को परसेंटेज में लिखने के लिए, फ्रैक्शन को परसेंटेज में करने के लिए क्या करते हैं, सौ का गुणा करते हैं। तो परसेंटेज में बनाने के लिए six thirty seven upon one thousand I zero गुणे सौ परसेंट, सौ का गुणा करते ही परसेंट लग जाता है। तो देखिए दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएंगे और ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा sixty three point seven of I zero. मतलब अर्धचक्र में जो एवरेज धारा होती है, एवरेज धारा जो होती है वो शिखर धारा का कितना होती है, तिरसठ दशमलव सात percent, sixty three point seven seven percent, sixty three point seven percent of किसका, आई जीरो का। तो इसको एक ऐसे तरीके से मैं समझ सकता हूँ कि अगर आपकी आई जीरो टॉप लेवल तक जा रही है, आई जीरो आपका सौ परसेंट है, तो जो आपकी एवरेज धारा होगी I average वो कितनी होगी, sixty three point seven percent. तो ये पूरी चीज़ें हमने कंप्लीट कर दी हैं रिगार्डिंग आपका जो <clears throat> average है, है ना, औसत मान एक चक्र के लिए, यहाँ पे सारी चीज़ें कंप्लीट हो जाती हैं। कल के लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे वर्ग माध्य मूल मान, ठीक है ना, धारा का वर्ग माध्य मूल मान। आप इसे याद कर सकते हैं। देखिए अभी अभी आपने देखा कि एवरेज मान कितना आया था, एवरेज मान आया था, याद करा दिया मैंने आपको एवरेज मान को किस तरीके से याद करता हूं। I average equals to होता है I zero upon pi by two, yes. और कल हम पढ़ेंगे वर्ग माध्य मूल मान धारा का, जो कि होता है I R M S. लिखने का तरीका क्या होता है, I R M S equal to I zero upon root two. इसमें पाई बाई टू का डिवाइड होता था, इसमें किसका डिवाइड करेंगे, रूट टू का डिवाइड करेंगे, तो हमारे पास आ जाएगा वर्ग माध्य मूल मान। तो इसको कल कंटिन्यू करते हैं। आपको बहुत बहुत धन्यवाद समय निकालने के लिए। आपका दिन शुभ हो।